दिवाली से पहले कुमहारों की चाकी रफतार तेज हो गई है। खलारी के जहली टान बस्ती में एक दरजन कुमहारों के घर में मिट्टी के दिया और बरतन घरोंदा, खिलोना, मुर्तिया बनाने का काम यूदिस्तर पर चल रहा है। बस्ती के दुरगा परचिपती ने बताया कि कुछ सालों से चाइनीज के दिपक वा समान हमारे रोजी रोटी पर बुरा प्रभाव डाल रखा है। जिससे जातिक लोग अपना पुस्तेनी धंदा से मूँ मोडने लगे हैं। साल में या एक ही भार धंदा चलती है। बाकि समय मजदूरी कर अपना जीवन बसर करते हैं। महनत के हिसाब से आमदनी कम होने से बाल बच्चे यह काम करना नहीं चाहते हैं। दिन भर परिवार के तीन-चार लोग महनत करके एक दिन में एक डेड़ सो दिपक बना लेते हैं। अब मिट्टी वाले बरतन की मांग दिपावली वा गर्मी के सीजन में ही रह गई है। उन्होंने कहा कि सीजन में 15-20 हजार की कमाई हो जाती है। बाकी दिनों में तो इस धंदे से घर चलाना भी मुश्कील है। इस कारण आज युवा अपने इस पुस्तेनी धंदा से वीमुक्त होते जा रहे हैं। सरकार को एक ठोस नीती बना कर इस परंपरा धंदे को विलिप्थ होने से बचा सकती है। सरकारी सहता के नाम पर सिर्फ एलक्ट्रोनिक एक चाक मिली है। बिजली नहीं रहने पर सारा कामकाज ठप हो जाता है। वह कहता है कि कंपटीशन के बजार में हम जैसे छोटे कारिगर को मिट्टी से बने समान को बेचने में काफी मशकत करने पड़ती है। खलारी से संजय गुप्ता की रिपोर्ट। जाएगा। फिर भी 200 नहीं माने देढ़ सो लेपट लेजी। 1500 रुपया साइकडा। रुपीस वान रहा है उसको फिर पेट करेंगे। सुखाएंगे। कुछ भी सरकार मदद कर दें। कुछ भी महिल जाए तो हम लोग इससे अच्छा बनाएंगे। जी से गिलास अच्छा मिल जाएगा। सुखी दा भी मना सकते कल्सा भी बना सकते हैं। मुर्ती उर्ती ग्वालिन भी मना सकते हैं। सुखी दा मिल जाए तो हम लोग दों परिवार बटके। तो वह चाक पर लेकर बना सकते हैं, हम सिखे हुए हैं अच्छा मिती सानने का मसीन भी आता है, पर मिला नहीं है, घर तो फिर देखे, उसमें भी हम लोग दो चाक रखेंगे तो दोनों बनाएंगे, क्या करेंगे, इस ऐही काम है कि इसी में कमाना खाना, सरकार तो कुछ दिय लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भुलें